Guys B-TOWNHub channel में आपका बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों आज के वीडियो में हम बात करने वाले हैं बॉलीवुड के पहले सुपर हीरो क्रिस का पार्ट फोर बनने जा रहा है। यानी कि आज के वीडियो में हम बात करने वाले हैं krrish 4 movie से जुड़ी कुछ लेटेस्ट अपडेट के बारे में। क्या इस फिल्म के अंदर फिर से हमें जादू देखने को मिलेगा? क्या इस फिल्म के अंदर पहली बार हमें Kriti Sanon सुपर गर्ल का रोल करती नजर आएंगी? क्या इस फिल्म के अंदर पहली बार Hrithik Roshan पॉजिटिव और नेगेटिव रोल करते नजर आएंगे? ये सभी जानकारी दोस्तों मैं इस वीडियो में देने वाला हूं। तो दोस्तों आप भी अगर Hrithik Roshan के ट्रू फैन हैं तो दोस्तों इस वीडियो को जरा भी स्किप मत करना। और अगर आप हमारे चैनल में पहली बार आए तो चैनल को फटाफट से सब्सक्राइब कर दे, वीडियो को लाइक कर दे और शेयर करना मत भूलिए। तो चलिए दोस्तों बिना देर करते वीडियो स्टार्ट करते हैं। दोस्तों क्रिस का पहला पार्ट था कोई मिल गया, जिस फिल्म के अंदर हमें जादू देखने को मिला था जो कि 2003 में आया था। दोस्तों उस फिल्म का रन टाइम था 166 मिनट। और दोस्तों स्टार कास्ट की बात करें तो इस फिल्म के अंदर हमें Hrithik Roshan पहली बार सुपर हीरो का रोल करते नजर आए थे। वही दोस्तों प्रीति जिंटा थी, 30 करोड़ के बजट में बना था और इस फिल्म को डायरेक्शन दिया था प्रकाश Rakesh Roshan ने। सॉरी, ये फिल्म सुपरहिट साबित हुई थी। उस फिल्म के सक्सेस के बाद दोस्तों मेकर्स 2006 में क्रिस फिल्म लेके आए और उस फिल्म का स्टार कास्ट की बात करें तो Hrithik Roshan, प्रियंका चोपड़ा, नसरुद्दीन शाह और रेखा जैसे बड़े स्टार देखने को मिले थे। 55 करोड़ के बजट में बना इस फिल्म ने अपने लाइफ टाइम में 100 करोड़ से 100 करोड़ का जबरदस्त बिजनेस किया और यह फिल्म सुपरहिट साबित हुई। कोई मिल गया और क्रिस फिल्म के सक्सेस के बाद मेकर्स क्रिश 3 फिल्म लेके आए 2013 में और इस फिल्म का रन टाइम था 152 मिनट। और स्टार कास्ट की बात करें तो इस फिल्म के अंदर हमें Hrithik Roshan, विवेक ओबरॉय, प्रियंका चोपड़ा, कंगना रनावत देखने को मिले थे। वहीं दोस्तों इस फिल्म के अंदर विवेक ओबरॉय विवेक ओबरॉय और कंगना रनावत ने नेगेटिव रोल किया था। 95 करोड़ के बजट में बना इस फिल्म ने अपने लाइफ टाइम में 393 करोड़ का जबरदस्त बिजनेस किया और यह फिल्म सुपरहिट साबित हुई थी। कोई मिल गया, क्रिस और क्रिश 3 फिल्म के सक्सेस के बाद मेकर्स krrish 4 film बनाने जा रहे हैं। और एक इंटरव्यू में Rakesh Roshan ने बताया कि इस फिल्म की स्टोरी पर काम कंप्लीट हो गया है, इस फिल्म की स्टोरी लिख के कंप्लीट हो गई है और इस फिल्म के अंदर हमें Hrithik Roshan सुपर हीरो का रोल करते नजर आएंगे, वहीं वो एक पॉजिटिव रोल करते नजर आएंगे और एक नेगेटिव। वहीं दोस्तों उनके ऑपोजिट हमें सुपर गर्ल का रोल करती नजर आएंगी Kriti Sanon पहली बार। और इस फिल्म के अंदर हमें नवाजुद्दीन सिद्दीकी और विद्युत जामवाल भी देखने को मिलेंगे। शायद तौर से विद्युत जामवाल इस फिल्म के अंदर नेगेटिव रोल करते नजर आएंगे दोस्तों। और दोस्तों इस फिल्म की शूटिंग 2021 में स्टार्ट हो जाएगी और दोस्तों ये फिल्म 2022 में रिलीज होगी ऐसा अंदाजा लगाया जा रहा है। और दोस्तों बजट की बात करें तो 200 से 250 करोड़ के बजट में बनाया जाएगा, क्योंकि इस फिल्म के अंदर नेक्स्ट लेवल का वीएफएक्स रहने वाला है। जिस तरह से हॉलीवुड फिल्म के अंदर वीएफएक्स देखने को मिलता है, कुछ इस तरह का वीएफएक्स हमें krrish 4 film के अंदर भी देखने को मिलेगा। और दोस्तों पावर पैक एक्शन रहेगा, दमदार डायलॉग रहेंगे और एक्शन सीन भी जबरदस्त रहने वाला है दोस्तों। और इस फिल्म की शूटिंग जल्द से जल्द स्टार्ट की जाएगी और लगभग 10 देशों में इस फिल्म की शूटिंग की जाएगी। तो दोस्तों आप krrish 4 film के लिए कितने एक्साइटेड है हमें कमेंट बॉक्स में लिख के जरूर बताना। वीडियो पसंद आए तो हमारे चैनल B-TOWNHub को सब्सक्राइब कर दे, वीडियो को लाइक कर दे और शेयर करना मत भूलें।